हेलो स्टूडेंट तो आज हम देखते हैं, ये हम मैंने कुछ बनाया है इंसिडेंट wave है। तो इंसिडेंट wave जब आती है वेव तो वो रिफ्लेक्ट होती है, कई बारी free boundary से होती है और कई बारी fixed boundary से होती है। तो free boundary में हम जनरली रिंग शो कर देते हैं और fixed boundary में मैंने यहाँ पर वॉल बनाई है, फिक्स है वो, यहाँ से ये स्ट्रिंग जा रही है। तो इसमें जब ये देखना है, जब भी आपने वेव ने रिफ्लेक्ट करना है ना, तो उसका सबसे ईजी रिलेशन होता है। जैसे देखो इसमें ना फेज चेंज नहीं होता, इसमें फेज चेंज ज़ीरो है, फिक्स्ड में फेज चेंज पाई है। अगर आपको ये समझ में आ गई तो इसमें सिर्फ प्लस पाई करना कोई ख़ास बात नहीं है। तो सबसे पहले इसमें ना देखो कोई भी वेव आती है ना जिसमें जैसे यहाँ पर माइनस है तो ये के एक्स का कोफिशिएंट, ओमेगा टी को छोड़ दो, भूल जाओ उसको, जैसे ये माइनस के एक्स है, ठीक है। तो अगर ये वेव रिफ्लेक्ट होगी ना तो ये माइनस के एक्स ना प्लस के एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे देखो ये के एक्स है ना, इसमें क्या कन्वर्ट हो गया, माइनस के एक्स हो गया, वही इक्वेशन आ गई एज ये ओमेगा टी माइनस के एक्स था, माइनस के एक्स का क्या हो जाएगा, प्लस के एक्स, के एक्स का क्या हो गया, माइनस के एक्स, माइनस ओमेगा टी ऐसे ही रहेगा, ओमेगा टी को मत लिखो, ठीक है। के एक्स का दोबारा से माइनस के एक्स, के एक्स का माइनस के एक्स। उसके बाद जब ये, ये तो free boundary थी, जब रिजिड बाउंड्री की बात करते हैं ना तो इसमें प्लस पाई आ जाएगा, ये इस इक्वेशन में प्लस पाई, इस इक्वेशन में भी जैसे ये माइनस कॉमन लेकर बनाई थी, इसमें भी प्लस पाई, यानी सब में plus pi plus pi plus pi, जैसे इसमें देखो इसमें प्लस पाई आया होगा, ये प्लस पाई डालिए ना, उसके बाद उन्होंने ट्रिग्नोमेट्री लगा के यहाँ इसको सॉल्व कर दिया। तो ये बिल्कुल ईजी है, मेरे को लगता है ये क्लियर है। Thank you.